लॉकडाउन फाइव के साथ ही अनलॉक वन भी शुरू हो चुका है। कई दिनों के बाद मार्केट की दुकानें खुली हैं और लोगों को घर से बाहर जाने का मौका मिला है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम कोरोना के संकट से बाहर आ चुके हैं। इसलिए ये ज़रूरी है कि घर से बाहर निकलते टाइम आप अपनी सुरक्षा का पूरा ध्यान रखें। जब भी घर से बाहर निकले मास्क लगाएं, ग्लव्स पहनें, सैनिटाइज़र अपने पास रखें और समय-समय पर अपने हाथों को धोते रहें और आवश्यक हो तभी घर से बाहर निकलें, बेवजह मार्केट में भीड़ ना बढ़ाएं। इन सभी के बीच में एक ऐसी बात है जो थोड़ी कंफ्यूजन वाली है। बाजार में सुरक्षा के लिए फेस मास्क भी उपलब्ध है और Face Shield भी उपलब्ध है। अब इन दोनों में से क्या चीज़ ज़्यादा उपयोगी है और सुरक्षा के लिहाज से ज़रूरी है, ये थोड़े असमंजस की बात है। बात करें मास्क की तो मास्क पहनना बहुत अनिवार्य है। हम किसी भी संक्रमण को अपने नाक या मुंह के अंदर जाने से मास्क से ही रोक सकते हैं। फेस मास्क को आप ज़्यादा वक्त तक यूज़ नहीं कर सकते, इसे आपको जल्द से जल्द बदलना होता है, लेकिन ये आपकी सुरक्षा के लिहाज से बहुत ज़रूरी है। हम आपको बता दें कि Face Shield आपके लिए एक उपयोगी चीज़ हो सकती है। ये आपके पूरे फेस को कवर करती है। ये सिर से लेकर ठोड़ी तक पूरा फेस कवर करती है। हालांकि इसको लेकर अभी कोई रिसर्च सामने नहीं आई है कि ये ज़्यादा उपयोगी है, लेकिन एक अनुमान के मुताबिक ये आपका पूरा फेस कवर करने में सक्षम है और इसकी वजह से अगर कोई 18 इंच की दूरी से भी आपकी ओर खांसता है या छींकता है तो Face Shield 96% आपकी सुरक्षा कर सकती है। वहीं इससे आपके कान और आंखें भी पूरी तरह ढकी हुई रहती है। इसका एक फ़ायदा ये भी है कि आप इसे यूज़ करने के बाद दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसे धोकर फिर से यूज़ किया जा सकता है। सुरक्षा के लिहाज से Face Shield और फेस मास्क दोनों ही उपयोगी है और इनका उपयोग कर आप खुद को किसी भी वायरस से दूर रखने में सफल हो सकते हैं। दोनों में से क्या बेहतर है ये तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन दोनों ही आपकी सुरक्षा के लिए हैं। तो जब भी घरों से बाहर निकलें, किसी काम के लिए जाएं तो इनका उपयोग करें और साथ ही साथ सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए कोई भी काम करें ताकि आप किसी भी बीमारी या वायरस की चपेट में ना आएं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.